Hello everyone, welcome to the channel EngineersPro। और आज की क्लास में हम लोग करेंगे chapter 3 दो चर वाले रैखिक समीकरण युग्म exercise 3.5 Question नंबर 4 का solution. पिछली क्लास में हम लोगों ने Question 4 का फर्स्ट एंड सेकंड क्वेश्चन डील किया था और आज की क्लास में हम लोग रिमेनिंग क्वेश्चन को कवर करेंगे। तो क्वेश्चन थर्ड कह रहा है, यश ने एक टेस्ट में 40 अंक अर्जित किए जब उसे सही उत्तर पर 3 अंक मिले तथा अशुद्ध उत्तर पर 1 अंक की कटौती की गई। यदि उसे सही उत्तर पर 4 अंक मिलते तथा अशुद्ध उत्तर पर 2 अंक कटते तो यश को 50 अंक अर्जित करता। टेस्ट में कितने प्रश्न थे? तो जो, जो हमारे रेगुलर व्यूअर हैं वो इजीली इसको सॉल्व कर लेंगे, क्योंकि हम लोगों ने इस तरह के कई क्वेश्चन किए हैं। तो रैखिक समीकरण किस तरह से लिखना है उनको पता है। आइए जो न्यू व्यूअर हैं उन लोगों के लिए हम लोग डिटेल से करेंगे। तो देखिए, इसमें आपको जो वेरिएबल्स मानने हैं वो मानने हैं अशुद्ध और शुद्ध, सही उत्तर और गलत उत्तर। तो मान लीजिए कि अर्जित ने x सही उत्तर दिए और y अशुद्ध उत्तर दिए, तो टोटल क्वेश्चन क्या हो जाएगा? टोटल क्वेश्चन क्या हो जाएगा? X प्लस वाई। यहाँ तक क्लियर है? X हो गया सही उत्तर, y हो गया गलत उत्तर, ये क्लियर है। तो अब देखिए, पहला कंडीशन जो कह रहा है एक टेस्ट में 40 अंक अर्जित करते हैं जब सही पर 3 अंक मिल रहे हैं और गलत पर 1 अंक मिल रहे हैं। तो टोटल क्वेश्चन जो सही बनाया वो x बनाया और उस पर 3 अंक मिले, तो टोटल कितने अंक मिल गए? 3x। और अशुद्ध उत्तर कितने बनाए? Y, और उस पर 1 अंक की कटौती हुई, तो टोटल कितने अंक की कटौती होगी? 1 इंटू वाई, तो y। और टोटल अंक कितने स्कोर किए? 40। ये आ गया इक्वेशन फर्स्ट। अब सेकंड जो कंडीशन कह रहा है कि सही उत्तर पर 4 अंक मिलते और अशुद्ध पर 2 अंक कटते, तो x सही उत्तर किया तो कितने अंक स्कोर करेंगे? 4x माइनस y गलत है और 2 अंक कटेंगे तो ये माइनस हो जाएगा 2y इक्वल्स टू 50। टोटल 50 अंक अर्जित किए हैं। ये आ गया इक्वेशन 2। इसको थोड़ा और सिंप्लीफाई कर सकते हैं, इसको 2 से डिवाइड कर दीजिए, ये आ गया 2x माइनस y इक्वल्स टू 25। ये आ गया सेकेंड इक्वेशन। अब मैंने पिछले भी वीडियो में बताया है, जब आइदर x का और y का कोफिशिएंट सेम हो तो विलोपन विधि से सॉल्व करिए।
देखिए y का कोफिशिएंट सेम है तो इसको विलोपन विधि से सॉल्व करेंगे। तो फर्स्ट इक्वेशन है three x minus y equals to forty और सेकेंड है two x minus y equals to twenty five. अब दोनों को माइनस कर लीजिए तो क्या होगा, वाई टर्म कैंसिल हो जाएगा, three x minus two x x equals to forty minus twenty five fifteen, x आ गया फिफ्टीन और y क्या आ गया, एक समीकरण में इसका वैल्यू रख दीजिए। आइए रखते हैं फर्स्ट इक्वेशन में। फर्स्ट इक्वेशन है three x minus y equals to forty, तो three into fifteen minus y equals to forty, पंद्रह तिया पैंतालीस, चालीस को इस साइड ले आइए और y को उस साइड भेज दीजिए, तो y इक्वल्स टू क्या आ गया फाइव, तो x आ गया पंद्रह, y आ गया पाँच, मतलब शुद्ध क्वेश्चन जो सही आंसर दिए वो थे पंद्रह और गलत आंसर दिए वो थे पाँच। तो टोटल क्वेश्चन कितना आ जाएगा, x plus y, x plus y क्या है fifteen plus five equals to twenty. तो टोटल क्वेश्चन कितने आ गए ट्वेंटी। ये क्वेश्चन हो गया सॉल्व। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है एक राजमार्ग पर दो स्थान ए और बी हंड्रेड किलोमीटर की दूरी पर हैं। एक कार ए से तथा दूसरी कार बी से एक ही समय चलना प्रारंभ करती है। यदि ये कारें भिन्न-भिन्न चालों से एक ही दिशा में चलती है तो वो पाँच घंटे पश्चात मिलती है। यदि वो विपरीत दिशा में चलती है तो एक घंटे पश्चात मिलती है। दोनों कारों की चाल ज्ञात कीजिए। देखिए ये थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड है बट हम इसको इजी कर देंगे। तो दोनों कार का चाल आपको निकालना है, तो दोनों कार का चाल मान लीजिए कार ए का चाल है स्पीड, कार ए का स्पीड मान लीजिए है x, x kilometre per hour, ठीक है, और कार बी का स्पीड मान लीजिए वाई किलोमीटर पर आवर। अब इसको समझिए, ये और मैं थोड़ा बेसिक बताता हूँ, आपको क्लियर हो जाएगा विथ फिगर। ये पॉइंट ए है और ये पॉइंट बी है, ठीक है, और ये दोनों के बीच का डिस्टेंस है हंड्रेड किलोमीटर। अब कार ए यहाँ से चलना स्टार्ट किया है। पहला कंडीशन देखिए क्या कह रहा है, दोनों एक ही दिशा में चलती है तो पाँच घंटे पश्चात मिलती है। अब ए भी उसी सेम समय चलना स्टार्ट किया, बी भी, तो ये दोनों मान लीजिए पॉइंट यहाँ सी पर पाँच घंटे पश्चात मिल जाती है। क्लियर है? और आपको एक फिजिक्स का फॉर्मूला भी पता होगा, स्पीड बराबर क्या होता है, वेलोसिटी इनटू टाइम, या v equals to S T, आप लोग एस बाई टी जानते हैं, चाल बराबर दूरी बट्टा समय, वही सेम चीज़ है, एस बराबर वी टी। यहाँ हम लोग डिस्टेंस को लेके चलेंगे इसलिए इस फॉर्मूले को उपयोग करेंगे। अब बताएं, अब कार ए को ए टू सी, सी पे दोनों मिल जाती है तो ट्रैवल करने में कार ए को पाँच घंटा लगता है और सेम डिस्टेंस बी को भी आ, सी तक पहुंचने में पाँच घंटे लगते हैं, तभी तो पाँच घंटे बाद दोनों मिल जाते हैं। क्लियर है? तो अब देखिए कार ए को A to C, A C distance, distance कितना पाँच घंटे में कितना ट्रैवल करेगा ए सी, तो ए सी क्या हो जाएगा कार ए के लिए, ये मैं कार ए के लिए बात कर रहा हूँ, इसका स्पीड है एक्स और टाइम लग रहा है इंटू टी, टी क्या है फाइव, तो आ जाएगा एक्स इंटू फाइव, ये आ गया फाइव एक्स। मतलब कार ए जो डिस्टेंस ट्रैवल कर रही है, ए सी डिस्टेंस कार ए जो ट्रैवल कर रही है वो कर रही है फाइव एक्स। यहाँ क्लियर है, डिस्टेंस कर रहे हैं। और कार बी के लिए, कार बी के लिए, कार बी क्या करती है, ये same distance B to C, B C distance, B C distance पाँच घंटे में ट्रैवल करती है तो कितना हो जाएगा, इसका वेलोसिटी है y, तो y इंटू फाइव, ये आ गया फाइव वाई। यहाँ तक क्लियर है। ये हम लोग डिस्टेंस निकाल रहे हैं। मैं फिर से एक बार एक्सप्लेन करता हूँ क्योंकि बहुत लोगों को थोड़ा सा कंफ्यूजन लग रहा होगा। कार ए यहाँ से चलना स्टार्ट करती है और कार बी यहाँ से चलना यहाँ से चलना स्टार्ट करती है और पाँच घंटे बाद दोनों सी पे मिल जाती है। तो ऑब्वियस सी बात है, कार ए की स्पीड कार बी के स्पीड से ज़्यादा होगी, तभी तो दोनों जाके यहाँ पे मिली। आप सोचिए, सिंपल सी बात है, ये इसके पीछे हंड्रेड किलोमीटर पीछे है और दोनों मिल जा रही है, ए और बी कार मिल जा रही है। इसका मतलब है कार ए का वेलोसिटी ज़्यादा है कार बी के वेलोसिटी से। यहाँ पे किसी को दिक्कत नहीं है, तभी तो दोनों सी पॉइंट पे मिलेगी। अब कार ए जो डिस्टेंस ट्रेवल किया पाँच घंटे में, वो किया ए टू सी, तो ए सी डिस्टेंस कितना हो जाएगा कार ए के लिए? तो इसका आप ये फॉर्मूला यूज करना है, एस बराबर वी टी, भी भी क्या है इसके लिए एक्स, और टी कितना मिल लगाता है पाँच घंटे, तो डिस्टेंस ए सी क्या हो जाएगा five x. Similarly car B same time में बी सी डिस्टेंस ट्रैवल कर रहा है, क्योंकि दोनों पाँच घंटे बाद मिल रहे हैं, तो बी सी डिस्टेंस क्या हो जाएगा, फिर सेम फॉर्मूला यूज करिए, वी टी एस बराबर वी टी, तो कार बी के लिए स्पीड क्या है वाई, और टाइम क्या ले रहा है पाँच घंटे, तो फाइव वाई। तो अब देखिए डिस्टेंस ए सी आ गया फाइव एक्स और बी सी आ गया फाइव वाई। इसको थोड़ा और क्लियर कर रहा हूँ। तो अब देखिए ये मैं फिर से ड्रॉ कर दे रहा हूँ, ए ये बी है और ये सी है, तो ये टोटल डिस्टेंस आ गया फाइव एक्स और ये डिस्टेंस है फाइव वाई जो भी हम लोगों ने निकाला है बी सी, और ये है हंड्रेड। क्लियर है? तो डिस्टेंस ए बी ए सी को हम क्या लिख सकते हैं, ए सी, यहाँ आप लिखिए डिस्टेंस, डिस्टेंस ए सी को हम लिख सकते हैं ए बी प्लस बी सी। ठीक है, ए सी क्या है five x equals to A B क्या है हंड्रेड प्लस बी सी क्या है फाइव वाई। तो अब क्या हो जाएगा फाइव एक्स, फाइव वाई को इस साइड ले आइए, minus five y equals to hundred, पाँच से डिवाइड कर दीजिए तो x minus y equals to hundred divided by five, ये आ गया ट्वेंटी। तो जो फर्स्ट इक्वेशन आया वो आया x minus y equals to twenty. अब सिमिलरली जो सेकंड कंडीशन है उसको भी हम लोग सॉल्व करेंगे इसी के बगल में।
अब देखिए जो सेकेंड इक्वेशन कह रहा है वो कह रहा है दोनों विपरीत दिशा में चलेंगी तो एक घंटे पश्चात मिल जाएंगी। क्लियर है। अब ये डिस्टेंस है ए, ये है बी, और अब मिल रही है पॉइंट सी पे। कार इधर से चल रही है और ये इधर से चल रही है विपरीत दिशा में, और सी पे जाके मिल जा रही है। ये टोटल है हंड्रेड। क्लियर है। तो अब डिस्टेंस, डिस्टेंस ए सी क्या हो जाएगा, जैसा हम लोगों ने पिछले क्लास, पिछले एग्जाम्पल में किया है, इसी एग्जाम्पल का फर्स्ट कंडीशन में, तो ये एक्स वेलोसिटी से चल रही है और ये वाई वेलोसिटी से चल रही है, तो क्या हो जाएगा एक्स इंटू टी। अब एक घंटे में ये दोनों मिल जा रही हैं, तो कार ए जो है ए टू सी एक घंटे में ट्रैवल कर रही है, car B B to C एक घंटे में ट्रैवल कर रही है, दोनों सी पॉइंट पे मिल जा रही है। क्लियर है यहाँ। तो एक्स इंटू वन ये डिस्टेंस हो गया ए सी, और डिस्टेंस बी सी क्या हो जाएगा वाई इंटू वन। क्लियर है। और दोनों अब हम लोग क्या लिखेंगे, A B equals to A C plus B C. Clear है। यहाँ डिस्टेंस ए बी को A C plus B C लिख सकते हैं। ये है हंड्रेड, ये है एक्स, ये है वाई। ये आ गया सेकेंड इक्वेशन। अब दोनों इक्वेशन को विलोपन विधि से सॉल्व करिए। ये मैं थोड़ा सा डिटेल बता रहा हूँ ताकि आपका कॉन्सेप्ट बेहतर हो जाए। X plus y equals to hundred, ये सेकेंड इक्वेशन है, और x minus y equals to twenty, दोनों को ऐड कर दीजिए। Y term cancel, two x equals to one twenty, x equals to one twenty by two, ये हो जाएगा सिक्सटी। और अब यहाँ मान रख दीजिए, तो sixty minus y equals to twenty, equation first में ट्वेंटी को इस साइड लाइए, तो sixty minus twenty equals to y, y equals to forty kilometre per hour, और ये सिक्सटी किलोमीटर पर आवर। तो कार ए का स्पीड है सिक्सटी किलोमीटर, कार बी का स्पीड है फोर्टी किलोमीटर पर आवर। अब देखिए इसको तो मैंने ये <clears throat> डिटेल मेथड से बताया, बट आप इसको थोड़ा सा शॉर्ट मेथड से भी बना सकते हैं यदि आपकी फिजिक्स बेहतर हो तो।
आइए इसको एक बार और हम लोग थोड़ा सा शॉर्ट मेथड से देख लें, इक्वेशन सेम ही आएंगे। आपको रिलेटिव वेलोसिटी के बारे में थोड़ा सा बता दें। अब देखें, ये है ए बी, ए बी दो पॉइंट हैं और 100 किलोमीटर की दूरी पे हैं। आप थोड़ा सा इमेजिन करिए, जब आप, आ, अपने फ्रेंड के साथ साइकिल पे या बाइक पे जाते हैं और दोनों सेम वेलोसिटी से जाते हैं तो दोनों का रिलेटिव वेलोसिटी हो जाता है ज़ीरो। क्यों? आप दोनों को लगता ही नहीं कि आप दोनों मोशन में हैं। ऐसा आप ट्रेन में सफ़र करते हुए भी देख पाएंगे। जब एक ट्रेन में आप चल रहे हैं और दूसरी ट्रेन आप ही की दिशा में चलेगी तो आपको सब कुछ बेहतर दिखेगा, क्योंकि रिलेटिव वेलोसिटी माइनस हो जाती है। मतलब ये x है, ये y है, तो दोनों का relative velocity x minus y हो जाएगी सेम डायरेक्शन में। और एक और इमेजिन करिए, जब आप अपने बाइक से, कार से किसी जा रहे हैं, सफ़र कर रहे हैं और बगल से एक अपोजिट डायरेक्शन में बहुत तेज़ गाड़ी क्रॉस करती है, तो आपको कुछ भी नहीं दिखता, एकदम सट से पार कर गई मान लीजिए बाइक, तो क्या हो गया वहाँ, रिलेटिव वेलोसिटी ऐड हो गई। यदि आप x और ये y से जा रहा है तो दोनों x प्लस y वेलोसिटी से क्रॉस किए। अब एक एग्जांपल से समझिए, मान लीजिए आप जा रहे हैं 20 किलोमीटर पर आवर से, उधर से आ गई 60 किलोमीटर पर आवर से कोई एक अदर व्हीकल, तो आप दोनों एक दूसरे को 80 किलोमीटर पर आवर से क्रॉस किए, इसीलिए लगता है कि एकदम बहुत तेज़ी से निकल गई गाड़ी। आप भी अपोजिट डायरेक्शन है, बट जब सेम डायरेक्शन में होगा तो रिलेटिव वेलोसिटी कम हो जाती है, क्योंकि दोनों सेम ही डायरेक्शन में मूव करते हैं। ये कॉन्सेप्ट अगर क्लियर है तो अब देखिए इसको हम लोग इजीली कर लेते हैं। सेम डायरेक्शन में है तो पाँच घंटे पश्चात मिलती है, तो रिलेटिव वेलोसिटी क्या हो जाएगी, कार्य की x minus y into V S बराबर वी टी है, तो ये हो गया v इंटू टी कर देंगे, टी है पाँच घंटे बाद मिलती है, तो डिस्टेंस कितना कवर कर लेगी, हंड्रेड, जो अपोजिट डायरेक्शन में, सॉरी जब सेम डायरेक्शन में चलती है तो देखिए इसीलिए इसको ज़्यादा समय लग रहा है मिलने में, और जब विपरीत दिशा में चलती है तो मात्र एक ही घंटे में वो दोनों मिल जाती है, क्योंकि रिलेटिव वेलोसिटी दोनों का ऐड हो रहा है। तो अब इसको सॉल्व कर लीजिए, तो x minus y equals to hundred by five, ये आ गया ट्वेंटी। तो देखिए यहाँ भी सेम आ गया, x minus y equals to twenty first equation.
अब सेकेंड कंडीशन कह रहा है कि दोनों अपोजिट डायरेक्शन में, जब अपोजिट डायरेक्शन में होंगे तो वेलोसिटी क्या हो जाएगी, रिलेटिव वेलोसिटी ऐड हो जाएगी। तो x प्लस वाई और कितने समय में मिल जाती है, एक घंटे में, इंटू वन, और ट्रैवल कितना कर रही है, हंड्रेड किलोमीटर दोनों का, तो ये आ जाएगा, सेम इक्वेशन आ गया आपका, x plus y equals to hundred. तो ऐसे भी आप लोग रिलेटिव वेलोसिटी से सॉल्व कर सकते हैं, और जो बिगनर हैं वो इस मेथड को इजीली समझ लें, फिर इस मेथड से भी सॉल्व कर पाते हैं, तो आपको उतने ही नंबर एग्जाम में स्कोर करेंगे। तो ये मैंने दोनों मेथड बताए हैं ताकि आपको बेहतर समझ में आ जाए। अब चलते हैं लास्ट क्वेश्चन पे। लास्ट क्वेश्चन कह रहा है एक आयत का क्षेत्रफल नौ वर्ग इकाई कम हो जाता है यदि उसकी लंबाई पाँच इकाई कम कर दी जाए और चौड़ाई तीन इकाई बढ़ा दी जाए। यहाँ क्लियर है। और यदि हम लंबाई को तीन इकाई और चौड़ाई को दो इकाई बढ़ा दें तो क्षेत्रफल सड़सठ वर्ग इकाई बढ़ जाता है। आयत की बीमाएँ ज्ञात कीजिए। तो आयत की बीमाएँ क्या क्या होती है, एल, एल को मान लीजिए एक्स और चौड़ाई बी, इसको मान लीजिए वाई। तो क्षेत्रफल क्या हो जाएगा, एरिया, एरिया हो जाएगा लंबाई गुना चौड़ाई, तो एक्स वाई। अब देखिए कह रहा है क्षेत्रफल नौ वर्ग इकाई कम हो जाती है यदि लंबाई को पाँच इकाई कम कर दें, तो पाँच इकाई कम कर दीजिएगा तो लंबाई क्या हो जाएगी, एक्स माइनस फाइव, और चौड़ाई को तीन इकाई बढ़ा दें, बढ़ा दीजिए वाई प्लस थ्री, ये हो गया क्षेत्रफल। और ये क्या कर रहा है, नौ इकाई कम हो जाता है, तो एक्स वाई माइनस नाइन, ये पहला रैखिक समीकरण बना। अब इसको सॉल्व कर लीजिए, मल्टीप्लाई करिए तो हो जाएगा x y minus five y plus three x minus पंद्रह equals to x y minus nine. देखिए दोनों तरफ एक्स वाई है तो ये टर्म कैंसिल हो जाएगा, क्लियर है। अब देखिए three x minus five y equals to पंद्रह को उस साइड भेज दीजिए तो पंद्रह माइनस नाइन, ये आ जाएगा three x minus five y equals to six. ये आ गया इक्वेशन फर्स्ट। अब सेकेंड इक्वेशन, सेकेंड इक्वेशन कह रहा है यदि लंबाई को तीन इकाई बढ़ा दें, ठीक है, बढ़ाइए, तो x प्लस थ्री इंटू चौड़ाई को दो इकाई बढ़ा दें, दोनों को बढ़ाना ही है, प्लस वाई, तो ये क्षेत्रफल सिक्सटी सेवन इकाई बढ़ जाती है। क्लियर है यहाँ? अब इसको भी सॉल्व करिए, ये आ जाएगा X Y plus three Y plus two X plus six equals to X Y plus sixty seven, X Y X Y cancel. अब यह आ जाएगा two X plus three Y equals to sixty seven minus six, ये आ गया two X plus three Y equals to sixty one, ये आ गया इक्वेशन टू। अब इसको करना है सॉल्व, तो आप इसको आप विलोपन विधि से ही करिए, क्योंकि वज्र गुणन मेथड भी जो है वो विलोपन विधि का ही रूप है। तो सेकेंड इक्वेशन को भी यहाँ लिख लेते हैं, वो है three x minus five y equals to six, ये है इक्वेशन फर्स्ट। अब देखिए हम y कोफिशिएंट को सेम करने के लिए क्या करेंगे, इसको समीकरण दो को पाँच से मल्टीप्लाई, अपोजिट कोफिशिएंट से आपको मल्टीप्लाई कर देना है और इसको तीन से मल्टीप्लाई कर देंगे तो तीनों हो जाएगा, दोनों पंद्रह, तीन पचे पंद्रह, पाँच दिया पंद्रह, यही है विलोपन मेथड। अब इसको करिए सॉल्व, इसको सॉल्व कर लेंगे तो ये आ जाएगा पाँच दूना दस एक्स प्लस पाँच दिया पंद्रह वाई इक्वल्स टू इकसठ को पाँच से करें पाँच छः पचे तीस, तीन सौ पाँच, ठीक है। अब इसको करिए नाइन एक्स माइनस पंद्रह वाई इक्वल्स टू छत्तीस अठारह, क्लियर है। अब इसको सिंपली ऐड कर दीजिए, कट, ये आ गया दस नौ उन्नीस एक्स इक्वल्स टू ये आठ तेईस हो गया, अठारह पाँच तेईस, तीन सौ तेईस।
अब इसको x equals to तीन सौ तेईस डिवाइडेड बाय उन्नीस, ये कट जाएगा आपको सेवनटीन, तो x आ गया सेवनटीन। अब सेम किसी एक समीकरण में इसको पुट कर दीजिए, तो फर्स्ट वाले इक्वेशन में ही पुट करिए इसको, यहाँ पे कर लेते हैं। तो फर्स्ट इक्वेशन है three x minus five y equals to six, तो three into seventeen minus five y equals to six, सत्रह दिया इक्यावन minus five y equals to six, six को इस साइड ले आइए, minus six equals to five y. अब ये हो जाएगा पैंतालीस equals to five y, y equals to forty five divided by five, ये आ जाएगा नौ, नौ पचे पैंतालीस, तो y आ गया नाइन और x आ गया सेवनटीन। तो ये भी क्वेश्चन हो गया सॉल्व। X का वैल्यू आ गया सेवनटीन और y आ गया नाइन। तो ये चैप्टर सॉल्व हो गया, टोटल क्वेश्चन हम लोगों ने आज लास्ट किया इसको। तो कैसा लगा वीडियो कमेंट में ज़रूर बताइए और चैनल को सब्सक्राइब कर लें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। मिलते हैं नेक्स्ट चैप्टर में नेक्स्ट क्वेश्चन के साथ। Thank you.